खबर उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद से है, जहां पर एक बार फिर से नहर पर जमा हुए लोग पहुंची टीम। आप सभी का Sabse Tez Khabar Shravasti चैनल में स्वागत है। चैनल को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी का बटन दबाना न भूलें, जिससे हर खबर आपको सबसे पहले मिलती रहे। खबर उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद के नवीन मॉडर्न थाना श्रावस्ती इलाके के बगही से है, जहां पर नहर पर एक बार फिर से तीसरे दिन लोग जमा हुए और टीम पहुंची है तथा फिर से तलाश शुरू की जा रही है। आपको बता दें, दो दिन पूर्व किशन कुमार के यहाँ पर डूब जाने की आशंका व्यक्त की गई थी, तभी से लगातार उसकी तलाश की जा रही है, पर सफलता हाथ नहीं लगी। घटना के पहले दिन तो स्थानीय गोताखोरों ने उसकी तलाश की, पर सफलता हाथ नहीं लगी। ऐसे में कल दूसरे दिन एनडीआरएफ की टीम को बुलाया गया, जिसने रबर बोट के माध्यम से नहर में सर्च अभियान चलाया, लेकिन सांप हो जाने तक कोई पता नहीं लगा। जिसके बाद आज सुबह पुनः फिर एक बार फिर से मौके पर टीम पहुंची और स्थानीय ग्रामीण भी मौके पर जमा हुए। फिर से उसकी तलाश शुरू की जा रही है। घटना के लगभग 40 घंटे बीत जाने के बाद भी किशन कुमार के बारे में कोई सुराग नहीं लगा है। हालांकि नहर पर उसकी साइकिल जरूर मिली थी, जिसके आधार पर आशंका व्यक्त की जा रही थी कि वो संभवतः नहर में गिर गया, परंतु अब तक किशन कुमार के बारे में कोई सटीक जानकारी किसी के हाथ नहीं है। श्रावस्ती जनपद के नवीन मॉडर्न थाना श्रावस्ती के बगही गांव के पास की ये तस्वीरें हैं, जहां पर सरजू नहर बह रही है। अपने रिश्तेदारी में आया किशन कुमार साइकिल लेकर नहर की तरफ निकला था, तभी से उसका कोई सुराग नहीं। हालांकि उसकी साइकिल मिली थी, जिसके आधार पर आशंका व्यक्त की जा रही थी कि वो संभवतः नहर में डूब गया, जिसके चलते उसकी लगातार तलाश की जा रही है। तीसरे दिन तीसरे दिन एक बार फिर से प्रयास किया जा रहा है कि किशन कुमार के बारे में कोई जानकारी मिल सके। वहीं परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। श्रावस्ती के नवीन मॉडर्न थाना इलाके के बगही गांव का पूरा मामला है, जहां पर परसों से ही नहर पर लोगों का जमावड़ा लगा हुआ है और किशन कुमार की तलाश की जा रही है, परंतु अब तक सफलता हाथ नहीं लगी। आज घटना के तीसरे दिन एक बार पुनः यहां पर टीम पहुंची है, साथ ही ग्रामीण जमा है और एक बार फिर से किशन कुमार की तलाश की जा रही है। अब देखना यह होगा कि सफलता मिल पाती है अन्यथा नहीं।